हेलो दोस्तों, welcome to मंत्रा। मेरा नाम है अमरेंद्र कुमार। दोस्तों, एडसेंस हर महीने के 21 से 22 तारीख को पेमेंट रिलीज करता है और आपके जीमेल पर ये वाला मेल रिसीव हो गया है कि चेक your recent payment. तो इसका मतलब ये है कि एडसेंस आपका पेमेंट रिलीज कर दिया है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये पेमेंट आपके बैंक अकाउंट तक कितने दिनों में पहुंच जाएगा। इन केस ये पेमेंट आपको रिसीव नहीं होता है तो कैसे इस पेमेंट को आप अपने बैंक अकाउंट में ले आएंगे, क्योंकि कभी-कभी पेमेंट आने में डिले हो जाता है या आपके द्वारा सही से बैंक डिटेल फिल नहीं किया होगा तो पेमेंट फंस भी जाता है, या जिनका फर्स्ट पेमेंट आने वाला होता है तो उनको थोड़ा सा अलग ही एक प्रेशर रहता है कि मेरा फर्स्ट पेमेंट कब आएगा, कितने दिनों में आएगा। और ऐसा होता भी है कि जिनका फर्स्ट पेमेंट आने वाला होता है उनको थोड़ा सा देर से पेमेंट रिसीव होता है। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ क्लियर कर दूंगा कि कितने दिनों में आपको ये पेमेंट रिसीव होगा। अगर ये पेमेंट आपको नहीं मिलता है तो किस तरीके से आप इस पेमेंट को ले सकते हैं, कहां पर आपको कांटेक्ट करना होगा, यूट्यूब से कांटेक्ट करना होगा या बैंक में जाकर कांटेक्ट करना होगा, कैसे कांटेक्ट करना होगा, सब कुछ इस वीडियो में आपको बता दूंगा। तो भाई इसके लिए इस वीडियो में आप बने रहिए। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को आप अभी लाइक कर दीजिए और आप इस चैनल पहली बार आए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने पर बेल आइकन पर नोटिफिकेशन में ऑल जरूर सेलेक्ट कर लीजिए। So let's start the video. दोस्तों, एडसेंस की तरफ से जब पेमेंट रिलीज किया जाता है तो आपको ये वाला मेल रिसीव हो जाएगा जिसमें लिखा रहेगा चेक your recent payment. तो आपको बता दें कि ये मेल आपको तभी रिसीव होगा जब आपके एडसेंस में मिनिमम हंड्रेड डॉलर अर्निंग हो जाएगी, चाहे आप अपने वेबसाइट से अर्निंग करें या आप अपने यूट्यूब चैनल से अर्निंग करें। और इसके अलावा आपके एडसेंस के अंदर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, एड्रेस वेरिफिकेशन और यूएस टैक्स फॉर्म और बैंक डिटेल, ये चारों फिल होने चाहिए। उसके बाद आपको उस महीने की 21 से 22 तारीख को ये मेल रिसीव हो जाएगा। और देखिए इस मेल में क्या लिखा रहता है मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है we sent a payment for your AdSense for YouTube, यानी यूट्यूब से आएगा तो यूट्यूब लिखा रहेगा और आपके वेबसाइट या ऐप जो भी आप डेवलप किए हैं अगर उससे आएगा तो यहाँ पर वो चीज़ मेंशन किया रहेगा। इसके बाद आपका पब्लिशर आईडी रहेगा और यहाँ पर डेट दे दिया रहेगा और मंथ भी दे दिया रहेगा किस मंथ का पेमेंट आ रहा है। इसके बाद यहाँ पर नीचे मेंशन किया रहेगा if you have not receive your payment within five business day from date of email please contact your bank for more detail. अगर पाँच बिजनेस डे में, बिजनेस डे का मतलब है कि आप संडे और अगर सैटरडे को क्लोज है तो उसे भी आप छोड़ दीजिएगा। फाइव वर्किंग डे में अगर ये पेमेंट आपको रिसीव नहीं होता है तब जाके आपको बैंक से कांटेक्ट करना होगा। तो आपको जब ये मेल रिसीव होता है तो five business working day receive करिए, जिसमें आप सैटरडे और संडे को छोड़ दीजिएगा या कोई छुट्टी होगी उसको भी आप काउंट मत करिएगा। तो नॉर्मली ये मान के चलिए एक सप्ताह के अंदर पेमेंट हमारे बैंक अकाउंट तक पहुंच जाता है। कभी-कभी ऐसा भी हुआ है कि दो दिन में ही पेमेंट रिसीव हो जाता है, ये बैंक के ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको ये मेल रिसीव हुआ है तो आपको सबसे पहले सेवन डेज तक वेट करना है, यानी अगर आपको जो है 21 को मेल रिसीव हुआ है तो आप 26 से 27 तारीख तक वेट करिए, 22 को मिला है तभी आप जो है 27 से 28 तारीख तक वेट करिए। और इतना वेट करने के बाद अगर आपको ये पेमेंट रिसीव नहीं होता है तब जाके सबसे पहले आपको अपने एडसेंस के अंदर से जहाँ पर भी बैंक डिटेल फिल किए हैं उस बैंक डिटेल को चेक करना है। आप उस बैंक डिटेल को चेक करिए कि हमने सब कुछ सही से मेंशन किया हुआ या नहीं, यानी बैंक डिटेल ठीक से हम लिखे हैं या नहीं, IFSC code, Swift, BIC code सब कुछ हमने क्लियरली सही सही मेंशन किया है कि नहीं। अगर कुछ भी मिस्टेक होगा तो फिर आपका पेमेंट फंस जाएगा। तो आप अपने एडसेंस के अंदर से आकर सारा चीज़ पहले मिला लीजिएगा कि बैंक डिटेल हमने सही से भरा हुआ है। बैंक डिटेल मिलाने के बाद आपको एक से दो दिन और वेट कर लेना है, यानी इस पूरे महीने तक आपको वेट कर लेना है। आपको 21 या 22 को मेल आया और आपका पेमेंट 5 बिजनेस वर्किंग डे में नहीं आता है तो आप 30 तक वेट कर लीजिए। इतना वेट करने के बाद भी आपका पेमेंट अगर आपको रिसीव नहीं होता है तब जाके आपको अब थोड़ा-थोड़ा टेंशन लेना चाहिए। बट मैं हूं तो आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको ईजी तरीका बताता हूं कैसे आप इस पेमेंट को रिसीव कर पाएंगे अगर आपका पेमेंट 5 बिजनेस वर्किंग डे में नहीं आता है। आप सबसे पहले बैंक जाइएगा और बैंक जाने के बाद आप डायरेक्ट ब्रांच मैनेजर से बात करिएगा। अगर आप किसी क्लर्क या मैनेजर से बात करेंगे तो उनको इसके बारे में कोई जानकारी ही नहीं होती है। जो भी आपका बैंक डिटेल है आप लेकर और आप ये वाला जो है ना डिटेल आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ये डिटेल आपको एडसेंस के अंदर से ही मिल जाएगा। आप एडसेंस में जाकर ये पेमेंट डिटेल आप उनको दिखा दीजिएगा कि देखिए इतना डॉलर हमें यूट्यूब की तरफ से जो है अर्निंग हुई है और ये एडसेंस के थ्रू हमारे बैंक अकाउंट में आ रहा है और मैंने आपका ही बैंक डिटेल जो है वो ऐड किया है। आप ब्रांच मैनेजर से बात करिएगा, वो अपने सीनियर से बात करके जिस भी बैंक का आप स्विफ्ट कोड दिए हैं आ, उस ब्रांच से कांटेक्ट करके आपको बता देंगे, कंफर्म कर देंगे कि आपका पेमेंट हमारे बैंक में आ गया है और कितना दिनों में आपको ये रिसीव हो जाएगा। यही तरीका है अगर आपका पेमेंट फंसता है। दोस्तों अगर आपका पेमेंट फंसा होगा तो इतना सारा प्रोसेस करने के बाद आपका पेमेंट आपको रिसीव हो जाएगा। फिर भी आपका पेमेंट आपको रिसीव नहीं होता है तो आप हमसे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट करिए, मैं आपको डिटेल में प्रोसेस बता दूंगा। इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके मुझे डायरेक्ट डीएम करिएगा और मैं आपको सजेशन दे दूंगा कैसे कैसे आपको सारा प्रोसेस करना है जिससे आपका फंसा हुआ पेमेंट मिल जाए। तो दोस्तों आशा करते हैं अब आप समझ गए होंगे कि जब आपको यूट्यूब या एडसेंस से पेमेंट आए तो कितने दिनों में आपके पास पहुंच जाएगा और आपका पेमेंट फंसता है तो आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा, हेल्पफुल लगा तो इस वीडियो को आप लाइक करके जाइएगा और आपके चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Good bye.